दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फोन में दो स्क्रीन कैसे चला सकते हैं जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे यह उपर नोट्स खुला है हम चाहें तो इस पे क्लिक करके यहाँ पे कुछ भी जो है टाइप भी कर सकते हैं और साथी में मेरा आधी स्क्रीन में यह कैलकुलेटर खुला है अगर हम इसमें चाहें तो कुछ भी जो है वो प्लेस भी कर सकते हैं add minus भी कर सकते हैं, तो हम साथ में calculator भी use कर सकते हैं, उपर notes भी, इसी डाइप से आप चाहें, उपर YouTube खोल लीजिए, और नीचे को यह और app खोल लीजिए, तो आप यह कैसे करेंगे, यह इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, तो for example, यहाँ पे हम जो है, इसको पहले exit कर दे जीचे, उसके बाद आप यहाँ पे जो है recent वाली बटन होती है, इसको मतलब minimize करने वाली, इस पे आप click करिए, यहाँ पे आपके सामने इस type का interface आजाएगा, अब आपको calculator पे थोड़ी दे tap करना है, यहाँ पे हम tap करे रहते हैं, तो यहाँ पे आपको यह एक option दिखेगा, split screen का, आप इस पे click करिए, click करेंगे तो आपके सामने इस type का interface आजाएगा, वो उपर आधी screen में खुला है, अब आपको करना क्या है, अब दूसरा app आप जो भी चलाना चाहते हैं, साथ में आपको वो open कर लेना है, तो for example हम यहाँ पे notes open कर लेते हैं, तो यहाँ पे हमने notes open कर लिए, अब आप देख सकते हैं, दोनों app साथ में खुले हैं, अगर हमको notes को थोड़ा बड़ी screen में करना है, तो हम यह जो आपको बीच में एक हलकी सी line दिख रही होगी, आप इस पे click करके, उपर नीचे scroll कर सकते हैं, ठीक है, तो for example हमको notes के लिए ज़्यादा जगह चा कर दीजे सबसे उपर और यह जो है हट जाएगा, तो इस टाइप से आप अपने phone में multi screen चला सकते हैं, अगर video से help होई हो तो video को कर दीजे like, channel को कर लिजे subscribe and bell icon को press, ऐसे ही और भी videos देखने के लिए